ओतरप्रदेश की कानपूर पुलिस ने कॉलिज प्रबंदा कि शमणपाल की हत्या का खुलासा कर दिया है और यस मामले में पुलिस ने तीन सगे भाईयों में से दो को घिरफतार किया है साथी इनके पास से लाइसेंसी बंदूक और बांका भी जप्त किया है फिलाल पुलिस तीसरे आरोपी की तलाश कर रही है पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया कि पनकी थानाक शेत्र में दमगड़ा इंटर कॉलिश के प्रबंदक श्रमण पाल की तीन सगे भाईयों ने दिन दहाडे हत्या कर दी थी और पुलिस ने बताया कि आरोपियों को शक था कि उनके पिता की हत्या शमर पाल ने कराई थी और जिसके चलते उन्होंने इस से पूरी वारदात को अंजाम दिया फिलाल पुलिस तीसरे आरोपी की तलाश कर रही है